इरादे रोज बनते हैं मगर फिर तूट जाते हैं वही अजमेर जाते हैं जिन्हें ख्वाजा बुलाते हैं आज से कोई 800 साल पहले सैक्डो मील का कठिन सफर तै करके ख्वाजा साहब हिंदुस्तान के अजमेर तश्रीफ लाए हिंदुस्तान और एशिया के ही नहीं बलकि यूरोप अमरीका और अफरीका वगेरा के लोगों को भी आपकी लाजवाल बातिनी शवकत अपनी तरफ बुलाती है लोग आते हैं सरे नियास जुकाते हैं और कलभी इतमिनान और रूही सुकुन हासिल करते हैं अजमेर की गलियों में अमीर गरीब, छोटे बड़े और सभी धर्मों के मानने वाले एक साथ दिखाई देते हैं यहां पर दीन वा मजहब अमीर गरीब चोटे बड़े किसी भी तरहां का भेदभाव नहीं है और सब पर खौजा साहब के रहम और करम का नूर बराबरी से बरसता है ये वो बुलंद दर्वासा है जहां पर बादशाहों से लेकर बड़े बड़े हुकमरान पूरे अदब के साथ सर जुका कर ही हाजिर हुए खौजा साहब का पैगाम पैगाम महबत था अपने लोगों के दिलों में मजभब वा मिल्लत की तफरीक किये बिना महबत की तुखमरेजी की और इस तरहां खौजा साहब ने सब को यगानगत और भाईचारे के रिष्टे में मुनसलिक फर्मा दिया बलकि हमातन महबत बना दिया यही वज़ा है कि आज भी हर मजभब के मानने वाले दुनिया भर से हाजिर होकर इस मरकज अकीदत पर अकीदत के पूल पेश करते हैं तुम्हारी जात से मेरा बड़ा तालुक है कि मैं गरीब बड़ा तुम बड़े गरीब नवाज खुश नसीब हैं वो लोग जो आज 800 बरस बाद भी आपकी पाक जिन्दगी के हालात इर्शादात और तालिमात से अपने लिए राहे अमल तयार करके मुस्तफीज होते हैं बगर्दा बे बला उफ्तादा कश्ती जईफाने शिकस्ता रातो पुश्ती बहक के खुआ जाए उस्मान हारूं मदद कुनिया मुईन अद्दीन चिश्ती मदद कुनिया मुईन अद्दीन चिश्ती खुआजा गरीब नवास के दर्बार में सुफियाना कलाम का सिलसला चलता रहता है और सामेईन को रूहानी वा कल्बी सुकून हासिल होता है सर्दानत आप की और इजाम आप का है आप आखा मेरे जाजा आप आखा मेरे में उलाम आप का आप आखा मेरे मेरे जाखा मेरे जाखा मेरे आप के दर्बार की खिती यहां कलाम पेश करना किसी भी फनकार के लिए बड़े फखर की बात होती है आज तक कोई मायू जिनाटा नहीं मारी हर जिंदे बेतू है मारी हर जिंदे बेतू है आप आप का मेरे जाजा आरे अर्ग मुस्ता है, हुआ मापदा, इतके किस्तम बल गए सब करम मेरे खाजा इतके किस्तम बल गए सब करम ख्वाजा साहब ने इर्शाद फर्माया कि भूके को खाना खिलाना, हाजत रवाई करना और दुश्मन को माफ करना अच्छे नफस की जीनत है उन्हों ने फर्माया कि फकीरी का मुस्तहिक वो इनसान होता है जो दुनिया फानी में अपने पास कुछ ना रखे आप ने फर्माया कि किसी का दिल न दुखाओ, हो सकता है कि वो आंसू तुम्हारी सजा बन जाए दुखियों की मदद करना और उनकी फर्याद सुनना अफजल अबादत है अजमेर से रवानगी का वक्त आ गया इस दुखा और उमीद के साथ के खौजा साहब एक बर फिर अपने दर पर बुलाएंगे खौजाए खौजगां मुईन द्दीन फखर कौनो मकां मुईन द्दीन मुर्शिद रहनुमाए एहल सफा हादिय इनसुजां मुईन द्दीन